नमस्कार दोस्तों, सुभाष की बात में आपका स्वागत है। कहा जाता है कि एक को साधें तो सब सधे, या एक तीर से जो है कई निशाने लोग साधते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि bhupesh baghel ने दरअसल जो छत्तीसगढ़ कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पद पर आ, जो एक अपने एक व्यक्ति को मोहन मरकाम को हटाकर जो एक दूसरे व्यक्ति को बिठाया गया है, तो उस दूसरे व्यक्ति के साधने से किस तरह चुनाव में जो है जो चेहरा बदला अध्यक्ष का, उससे क्या-क्या हो सकता है, हम इस पे बात करेंगे। दरअसल दीपक बैज जो है, जिसे दीपक नाम है, तो इस पूरे अभी चुनाव के दौरान एक रोशनी लेकर पार्टी में वो आए हैं। वो जो बात कह रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण बात है। वो कहते हैं कि हमारे पास एक चेहरा है, मुख्यमंत्री का चेहरा, वो bhupesh baghel का चेहरा है। तो ये संशय को वो साफ करते हैं कि कोई कंफ्यूजन नहीं है, इस चुनाव में हम जाएंगे तो हमारे पास bhupesh baghel का चेहरा है, हमारे पास किसान का चेहरा है, हमारे पास मजदूर का चेहरा है, हमारे पास भूपेश है तो भरोसा वाली बात है। वो कह रहे हैं कि हमारे पास एक जुझारू चेहरा है, हम किसी से डरते नहीं, जो कार्रवाई हो रही है हम उससे डरेंगे नहीं, सत्ता और संगठन मिलकर काम करेंगे। दरअसल अगर हम ये पूरी बात को देखते हैं, अभी लगातार जो कुछ कांग्रेस में कवायद हो रही है उसमें हम देख रहे हैं कि bhupesh baghel चुनाव को लेकर किस तरह का काम कर रहे हैं। तो यदि मोहन मरकाम, जिनको उन्होंने आ, कह सकते हैं कि हाईकमान ने हटा के उनको उनकी उनको मंत्री बनवाया, पर कहीं ना कहीं जो मोहन मरकाम थे वो कहीं ना कहीं संगठन के नाते सत्ता को चुनौती दे रहे थे और उनको हटाकर दीपक बैज को जो है ये जिम्मेदारी दी गई। बस्तर के सांसद दीपक बैज जो है वो एक सौम्य और ईमानदार छवि वाले नेता हैं। कहा जाता है कि वो राहुल गांधी के भी गुड बुक में शामिल हैं। एन चुनाव के पहले इस बदलाव के कई मायने निकाले जा रहे हैं। जहां पार्टी सत्ता में है वहां संगठन के लिए काम करने के लिए अतिरिक्त समन्वय की आवश्यकता होती है और खास तौर पे चुनाव के वक्त जो है सत्ता की पसंद को ध्यान में रखते हुए संगठन को रणनीति बनानी होती है और साथ ही चुनाव के वक्त कई नेताओं की नाराजगी भी सामने आती है। जब अभी टिकट बटेंगे तब ये देखना होगा कि बहुत सारे नेता नाराज होंगे, बहुत सारे लोगों की उम्मीद पे पानी फिरेगा और ये भी तय माना जा रहा है कि चाहे कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, दोनों में जो पुराने स्थापित नेता हैं या विधायक हैं उनके टिकट कटना तय है। तो ऐसे में एक बगावत भी होगी और बगावत से पार्टी को नुकसान होगा। क्योंकि कांग्रेस सत्तर से ज्यादा विधायकों के साथ है तो निश्चित रूप से जब उसके बहुत सारे विधायकों की टिकट कटेगी तो कहीं ना कहीं असंतोष होगा और लोगों को लगेगा कि इसमें मुख्यमंत्री की पसंद नापसंद है। तो ऐसे समय यदि संगठन और सत्ता साथ होते हैं और एक स्वर में बात करते हैं तो ये स्वर जो है लगता है कि एक ताकत के साथ खड़े हैं। और दीपक बैज जो है वो चूंकि बस्तर की जमीन से आते हैं, वहां सक्रिय हैं, वो दो बार के विधायक रहे हैं, राजधानी राजधानी में उनकी सक्रियता उस तरह से नहीं है जैसी कि बस्तर में, पर चूंकि जवान हैं और लंबी रेस के घोड़े हैं, तो कहीं ना कहीं bhupesh baghel का उनको विश्वास भी प्राप्त है। फिर अगर हम संगठन में देखते हैं कि संगठन में यदि बदलाव भी करना होगा तो वो इस तरह से बदलाव होगा जिसमें वो bhupesh baghel के साथ मिलकर कोई चीज करेंगे। दीपक बैज अभी जो है बयालीस साल के हैं, इस कम उम्र में वो विधानसभा और लोकसभा दोनों के चुनाव में अपना लोहा मनवा चुके हैं। उनके पास अभी एक लंबी सियासी पारी बाकी है। ऐसे में भविष्य में कांग्रेस की उम्मीदें भी उनसे जुड़ी है। चुनाव के पहले संगठन अपने हिसाब से जिम्मेदारियों में बदलाव किया है। फिर चुनाव के संचालन के दौरान कई वरिष्ठ नेताओं से उनका सामना हो गया। उन्हें संतुष्ट करना, उनकी ताकत को पार्टी हित में इस्तेमाल करने का कौशल दीपक बैज को दिखाना होगा। ये चुनौतीपूर्ण काम है, ये बहुत आसान नहीं है, क्योंकि कांग्रेस में जो इंटरनल डेमोक्रेसी उसमें कई गुट काम करते हैं जो एक दूसरे के खिलाफ भी कई बार होते हैं, एक दूसरे के खिलाफ मुखर भी होते हैं। तो ये जो है सत्ता और संगठन के बीच तालमेल बिठाने, टिकट वितरण में एक बड़ी चुनौती जो सामने आएगी। हालांकि इसकी जो स्क्रीनिंग कमेटी होगी, लेकिन PCC अध्यक्ष की भूमिका और सलाह इस मामले में अहम होगी। हालांकि मीडिया से बातचीत में उन्होंने पार्टी में किसी भी तरह की गुटबाजी से इनकार किया है। अच्छा नेता यही करता है। उनका दावा है कि प्रदेश में तमाम वरिष्ठ नेताओं की सहमति से भी वह PCC के अध्यक्ष बने। दीपक बैज ने पद पदभार ग्रहण करने के बाद भी कहा है कि भूपेश है तो भरोसा है। उन्होंने कहा है कि पार्टी मुख्यमंत्री bhupesh baghel के चेहरे पे ही चुनाव लड़ेगी। अभी ये बात भी आ रही है कि चूंकि उप मुख्यमंत्री बने हैं टीएस बाबा, उन्होंने भी अभी bhupesh baghel के क्षेत्र पाटन में जाके यही बात कही कि भूपेश के साथ के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। अभी जो कुछ फेरबदल हुआ मंत्रिमंडल में, अभी फेरबदल हुआ, तो bhupesh baghel ने किसी को भी नाराज नहीं होने दिया। ऐसा लगा कि एक बार किस किसी को हटाया जाएगा तो कोई दूसरा आदमी नाराज होगा, पर उन्होंने एक प्रकार से एक को साध के सबको साधा है। भूपेश सरकार के कामकाज को आधार बनाकर जनता के बीच जाने की बात भी जो है दीपक बैज ने कही है। उन्होंने कहा है कि इस दौरान केंद्र सरकार पर भी उन्होंने काफी हमला बोला है। उनने एक बात जो अहम कही है कि गाड़ी के दो चक्के हैं, सत्ता और संगठन, इन दोनों में सामंजस्य बनाना पड़ेगा। हमारा लक्ष्य 2023 है, झूठ के खिलाफ हमको खड़ा होना पड़ेगा। दीपक बैज ने इस दौरान केंद्र सरकार पर जो है छत्तीसगढ़ में पैसा ना देना, उसका हक रोकने की बात भी कही है। पिंजरे के तोते को भेजकर डराने की कोशिश जो वो ईडी और सीबीआई के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन भूपेश डरने वाले नहीं हैं, कका अभी जिंदा है। उन्होंने आर पार का बयान देते हुए कहा है कि भाजपा को चुनौती दी है कि अगर हिम्मत है तो पीएम मोदी के चेहरे पर छत्तीसगढ़ से चुनाव लड़ के दिखाएं। दरअसल ये बहुत एक महत्वपूर्ण बात है। देखिए, जब भी चुनाव हुआ, हम लोगों ने देखा कि पिछले चुनाव में विधानसभा में कांग्रेस जीत कर आई, लोकसभा में मोदी जी की पूरी पार्टी जीती। कई राज्यों में ऐसा हुआ कि विधानसभा और लोकसभा के चुनाव के नतीजे अलग अलग हुए। तो जो क्षेत्र की जनता वो जानती प्रदेश की जनता कि प्रदेश की राजनीति, इसलिए अब दीपक बैज जो बात कह रहे हैं कि क्या आप मोदी जी के चेहरे पे चुनाव लड़ेंगे, तो ये एक चुनौती है कि क्या प्रदेश की जनता, केंद्र में तो हो सकता है कि मोदी जी के पक्ष में हवा चले, पर क्या राज्य में जनता उसको स्वीकार करेगी, इसलिए उन्होंने चुनौती दी है। बहरहाल 2018 में चुनाव के वक्त bhupesh baghel जो हैं PCC के अध्यक्ष थे, उनके साथ तब नेता प्रतिपक्ष रहे टीएस सिंहदेव ने कदम ताल मिलाते हुए जबरदस्त रणनीति करके पूरे प्रदेश में एक ऐसा माहौल बनाया और जिसके नतीजे हमको देखने के मिले कि यहाँ पे ती, तीन कार्यकाल के बाद रमन सिंह सरकार की जिस तरह हार हुई, भाजपा की हार हुई, वो एक चौंकाने वाली थी। तो bhupesh baghel के मुख्यमंत्री बनने के बाद मोहन मरकाम को PCC अध्यक्ष बनाया गया। उन्होंने भी चार साल से ज्यादा वक्त तक पार्टी का संचालन किया। जानकारों का मानना है कि इस दौरान कुछ मामलों में सत्ता और संगठन के बीच मतभेद भी उभरे, लेकिन इसे स्वाभाविक घटनाक्रम मानते हुए ज्यादा तवज्जो नहीं दिया गया। 2023 में हालांकि कांग्रेस की स्थिति मजबूत है, लेकिन भाजपा जिस आक्रामकता के साथ चुनावी मैदान में उतरी है उसके मद्देनजर भाजपा को एकदम से कमजोर मान के चलना सियासी नादानी होगी। ऐसे में आक्रामक पार्टी के मुकाबले के लिए भूपेश और सिंहदेव जैसी जोड़ी चाहिए। क्या दीपक बैज उस तरह का सामंजस्य और नेतृत्व दिखा पाएंगे? इस प्रदर्शन को दोहराने की चुनौती उनके सामने होगी। चुनाव के समय कार्यकर्ताओं को साधना एक कला है। जब बूथ स्तर पर फोकस किया जा रहा हो तब उन्हें पूरे प्रदेश के कार्यकर्ताओं और जमीनी स्तर के संगठन पर कमांड के लिए मेहनत करनी होगी। भले सत्ता सरकार के सामने कई नेता अपने अरमानों को जगने नहीं दें, लेकिन चुनाव के वक्त ऐसे बहुत सारे नेता और कार्यकर्ता हैं जो खुद के लिए संगठन से मांग करते हैं। ऐसे सभी नेताओं की उम्मीदों को पूरा करना आसान नहीं होगा। इस हालात में कई बार असंतोष के सुर उभर सकते हैं। इस हालात से निपटने में भी उनके लिए एक तरह की चुनौती होगी। कुछ राज्यों में इससे पहले सीनियर नेताओं के टकराव में संगठन पिसते नजर आए हैं। तो यहाँ चूंकि हम ये बात इसलिए कह रहे हैं कि अब जो भी बात होगी, रोज हम देख रहे हैं कि मोहन मरकाम PCC से अध्यक्ष से हटे पर वो मंत्री बने, उन, वो भी बहुत खुश हैं। अभी प्रेम साय, डॉक्टर प्रेम साय सिंह मंत्री पद से हटे पर उनको कैबिनेट मंत्री का दर्जा मिल गया, तो वो भी बैलेंस हुए। टीएस बाबा उप मुख्यमंत्री बन के खुश दिखाई दे रहे हैं। तो एक प्रकार से हम देख रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी ने और खास करके bhupesh baghel ने संगठन और सत्ता दोनों जगह एक सामंजस्य बिठाया है। आने वाले चुनाव बताएंगे विधानसभा के कि ये दोनों सामंजस्य किस तरह से रंग लाते हैं। पर बीजेपी की भी तैयारी कोई कम नहीं है। बीजेपी जिस तरह से लगातार छत्तीसगढ़ पे फोकस कर रही है, जिस तरह उसके बड़े नेता यहाँ आ रहे हैं, जिस तरह लगातार बैठक हो रही है, जिस तरह उन्होंने चुनाव के प्रभारी डिक्लेयर किए हैं, जिस तरह की रोज रोज मीटिंग हो रही है, कार्यकर्ताओं में नए उत्साह का संचार हो रहा है, तो छत्तीसगढ़ में एक सियासी टकराव और एक जबरदस्त दोनों पार्टी के बीच में सत्ता का संघर्ष दिखाई देगा, मतदाता सब पे नजर रख रहा है। जो लोग अपने कार्यकर्ताओं को जितना ज्यादा निकालेंगे, जो वोटरों को जितना ज्यादा निकालेंगे, जो अपनी योजनाओं को, अपने काम को लोगों के सामने रखेंगे, वो पार्टी निश्चित रूप से चुनाव में जीतेगी। पर हमको लगता है कि एक सेमीफाइनल जैसी जो कुछ दोनों संगठनों में बदलाव तो हुए, बीजेपी ने पहले बदलाव किया, बाद में कांग्रेस ने बदलाव किया, पर यह बदलाव कांग्रेस में जो है वो bhupesh baghel के साथ उस बात को फिर से प्रतिपादित कर रहा है कि भूपेश है तो भरोसा है। और ये जो जुबान दीपक बैज बोल रहे हैं, ये दरअसल ये बात कह रहे हैं कि हम भूपेश के चेहरे पर ही चुनाव लड़ेंगे। तो ये बात तय है कि छत्तीसगढ़ का चुनाव मुख्यमंत्री bhupesh baghel को सामने रख के लड़ा जाएगा। बीजेपी के पास अभी कोई चेहरा नहीं है। नमस्कार।